Pitra Dosh किसको कहते हो आप? कि घर में लड़ाई हो जाती है जी, पैसे नहीं टिकते हमारे पास, स्टेबिलिटी नहीं है। देखिए Pitra Dosh का मतलब सीधे सीधे ये है कि South-West में प्रॉब्लम है। South-West में एक देवता होता है पितृ, वहां पे प्रॉब्लम है। अगर सब के सब अपनी चीजों को वास्तु के हिसाब से इंक्लाइंड कर लेंगे ना, तो सब पैसे वाले नहीं हो जाएंगे। अगर कोई एक इंसान तैंतालीस दिन तक रात्रि में साढ़े दस बजे के बाद बैठ करके हवन कर लेता है, कुछ ना कुछ उसके संग अपनी जिंदगी में ऐसा जरूर होगा जो ना उसके पास एक्सप्लेनेशंस नहीं होंगे कि यार ये आखिर काम हो कैसे गया।
आज हम बात करने वाले हैं soul healing के बारे में, किस तरीके से हम अपनी आत्मा को हील कर सकते हैं, किस तरीके से हम लाइफ में जो चीज़ चाहते हैं हमारी आत्मा हमको दिला सकती है।
मेरा नाम Acharaya Bharat Gautam है, मैं एक वास्तु कंसल्टेंट, एक सोल हीलर हूँ। सबसे पहले एक रुद्राष्टक से शुरू करते हैं जी, ठीक है। नमामि शमीशान निर्वाण रूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेद स्वरूपं निजं निर्गुणं निर्विकल्पं निरीहं चिदाकाशमाकाशवासं भजेऽहम्। निराकार ओंकारमूलं तुरीयं गिराज्ञानगोतीतमीशं गिरीशं करालं महाकालकालं कृपालं गुणागार संसारपारं नतोऽहं। तुषाराद्रिसङ्काशगौरं गम्भीरं मनोभूतकोटिप्रभाश्रीशरीरं सुरन्मौलिकल्लोलिनी चारुगङ्गा लसद्भालबालेन्दुकण्ठे भुजङ्गा चलत्कुण्डलं शुभ्रनेत्रं विशालं प्रसन्नाननं नीलकण्ठं दयालं मृगाधीशचर्माम्बरं मुण्डमालं प्रियं शङ्करं सर्वनाथं भजामि। चण्डं प्रकष्टं प्रगल्भं परेशम् अखण्डम् अजं भानुकोटिप्रकाशं त्रयः शूलनिर्मूलनं शूलपाणिं भजेऽहं भवानीपतिं भावगम्यं। कलातीतकल्याणकल्पान्तकारी सदा सच्चिदानन्ददाता पुरारी चिदानन्दसन्दोहमोहापहारी प्रसीद प्रसीद प्रभो मन्मथारी। न यावदुमानाथ पादारविन्दं भजन्ति लोके परे वा नराणां।
न तावद् सुखं शान्त सन्तापनाशं प्रसीद प्रभो सर्वभूतादिवासं। न जानामि योगं जपं नैव पूजा न तोऽहं सदा सर्वदा शम्भुतुभ्यं। जरा जन्म दुःखौघतातप्यमानं प्रभो पाहि आपन् नमामि शम्भो नमामि शम्भो। रुद्राष्टकम् इदं प्रोक्तं विप्रेण हर्षोतये ये पठन्ति नरा भक्तयां तेषां शंभो प्रसीदति। ॐ नमः शिवाय।
ये किस चीज़ का मंत्र था, थोड़ा सा बताओ इसके बारे में।
ये शिव जी का रुद्राष्टक है महादेव के लिए।
इससे हमने क्या किया है, होता क्या है इससे?
इससे जो आप चाहो सब कुछ हो सकता है, जो आप चाहो सब कुछ हो सकता है।
ओके। हम्म।
अभी जैसे मैं अभी आप यहाँ पे रुद्राष्टक बोल रहा था तो आपको अपने अंदर थोड़ी सी कुछ एनर्जी की फीलिंग नहीं आई?
हम्म।
आपकी एनर्जी बढ़ा देता है in any sort of scenario.
तो अपने बारे में थोड़ा सा बताओ कि कैसे आप इस फील्ड के अंदर आए और जनरेशनल काम कैसे है।
बेसिकली जैसे आपने जनरेशनल कहा, ये फील्ड ये मेरे ब्लड में है, मैं ये कह सकता हूँ। मेरे जो परबाबा थे वो दस महाविद्याओं के साधक थे। मेरे जो बाबा थे, although he died at the age of thirty nine, पर वो हनुमान जी के बहुत बड़े साधक थे। मेरे फादर अगेन हनुमान जी की बहुत साधना करते थे। मैं, मेरे फादर ने मुझे हनुमान जी की साधना में डाला, अपने आप मेरे गुरु मिले, उन्होंने भी मुझे हनुमान जी की साधना कराई। आगे बढ़ते बढ़ते महादेव में, महादेव के चरण ऐसे मिले कि फिर कुछ छूट दिखता ही नहीं है, वही है बस।
भाई दश महाविद्या ये क्या होता है,
ओम काली तारा महाविद्या षोडशी भुवनेश्वरी भैरवी छिन्न मस्ता च विद्या धूमावती तथा बंगला सिद्ध विद्या च मातंगी कमलात्मिका एता दश महाविद्या सिद्ध विद्या प्रकीर्तिता।
थोड़ा सा एक्सप्लेन करो।
मतलब आप आदिशक्ति को समझते हैं? माँ आदिशक्ति के जो दस रूप हैं वो दस महाविद्याएं हैं। आपने अगर सुना हो तो कामाख्या देवी टेम्पल गए हैं कभी आप?
गया नहीं सुना है।
सुना है? वहां पे माँ कामाख्या देवी दसों महाविद्याओं के स्वरूप में वहां पे विराजमान।
हम्म। तो होता क्या है इससे?
अगेन मेरा वही जवाब है, आप जो चाहें वो हो सकता है, सब कुछ होता है जी, क्या नहीं होता है इससे। काली माँ प्रोटेक्शन देती हैं आपको, तारा माँ नॉलेज देती हैं आपको, षोडशी आपको धन वैभव सब कुछ देती हैं, स्वरूप देती हैं, भुवनेश्वरी माता आपकी अगेन प्रोटेक्शन करती हैं।
तो इससे कुछ ऐसी शक्तियाँ आ जाती है जिससे आप बियॉन्ड समथिंग हो जाते हो कि दुनिया को कंट्रोल कर सकते हो टाइप्स।
बेसिकली जो लोग तंत्र क्रिया में होते हैं वो इन ही दस महाविद्याओं की अलग अलग साधनाएं करते हैं। कोई काली माता, दक्षिण काली आपने सुना हो, दक्षिण काली की पूजा करते हैं, कोई तारा माता की पूजा करते हैं, कोई भैरवी माँ की पूजा करते हैं, कोई कमला माता की पूजा करते हैं। और सबसे अच्छा है अगर जो मुझे लगता है, जो जिसे मैं कह सकता हूँ, सबसे ऊपर जो मुझे लगता है वो है श्री विद्या की साधना, जो सभी दस महाविद्याओं में एकत्र करके एक श्री विद्या साधना की जाती है।
ठीक है, अब soul healing कहाँ से आई इससे?
Soul healing को अगर आप थोड़ा सा अगर ध्यान से अगर देखो, वो सोल क्या है? आपकी आत्मा है ना। एक चीज़ बताओ मुझे आप कि हम दोनों अभी बात कर रहे हैं, आपको भी ऐसे कुछ लोग मिलते होंगे ना जिनको देख के आपको ऐसी फीलिंग आती होगी यार he is something, he have a very good positive energy और अब और अगेन एक वेस्टर्न वर्ड आ जाता है यहाँ पे, सनातन कल्चर में से आभा मंडल कहा जाता है, तो अगेन ऑरा कह लो या कुछ भी कह लो आप उसे, आपकी जो अंदर की एनर्जी है ना, जो आपकी आत्मा की शक्ति है, उसका एक बहुत छोटा सा आउटकम होता है आपका आभा मंडल या आपका ऑरा।
और
आप ये समझ लो, अगर आपकी आत्मा की शक्ति ऊंची है, स्ट्रांग है, तो आपका ऑरा स्ट्रांग हो गया। जैसे कि मैंने पहले भी कहा है, एक नॉर्मल इंसान है, जब वो अच्छे कर्म करने लग जाता है तो लोग उसे कहते हैं बड़ा महात्मा आदमी है। थोड़े और अच्छे कर्म करता है तो लोग कहते हैं परमात्मा आदमी है। कर्म क्या करते हैं? हमारी सोल की ऊर्जा को बढ़ाते हैं। अच्छे कर्म करोगे तो आपकी आत्मा की ऊर्जा बढ़ेगी, बुरे कर्म करोगे तो घटेगी। आप इसको अगेन कनेक्ट कर सकते हैं सेवन चक्रास से, जिसको आमतौर पर लोग रेकी हीलिंग में काउंट करते हैं। अब जैसे जो रेकी है वो बेसिकली आपके अपने अंदर की बॉडी की जो एनर्जी है, जो आपकी एनर्जी है, उसको आप दूसरों को देते हो। soul healing में आप यूनिवर्स की एनर्जी को अपने अंदर लेकर के सामने दे देते हो। ये है,
कैसे होता है, थोड़ा सा एक्सप्लेन करो उसको।
थोड़ा कठिन है समझाना इसे, क्योंकि इसको सम, ये समझने की चीज़ नहीं है, ये फील करने की चीज़ है।
मतलब ऐसा है कि सुबह चार बजे टाइम उठ के अपने आप को एनर्जी से भर लो यूनिवर्स की, उसके बाद आपके एनर्जी आ गई, फिर
वो भी एक तरीका है। अब आपने खुद ही बोला कि सुबह चार बजे उठ के, आपने ये नहीं कहा कि सुबह आठ बजे उठ करके कर सकते हैं, आपने खुद बोला ना सुबह चार बजे। तो चार बजे बेसिकली क्या है, ब्रह्म मुहूर्त होता है। ब्रह्म मुहूर्त में अगर कोई इंसान ध्यान करता है, over a period of time उसकी सोल की एनर्जी बढ़ती जाती है। अगेन अगर मैं बात करूँ, अगर कोई डेली हवन करता है, कितने हवन करते हो आप बेसिकली? कोई एक नॉर्मल इंसान साल भर में कितने हवन कर लेता है?
एक दो
और और अगर कोशिश की जाए तो
चार पाँच, मतलब मे, मेरे तो सुना नहीं जाता कि लोग ज़्यादातर हवन करते हैं जब नया घर लेते हैं, नया ऑफिस लेते हैं, घर में कोई बच्चा होता है मेजरली, या फिर कुछ गलत कामों के लिए भी कि मतलब घर में कुछ गलत हो गया है तो उसके लिए हवन।
ठीक है, वो ठीक हो जाए वो, ठीक है, वही पाँच छः होते हैं। अब एक चीज़ समझो, एक तरफ एक इंसान है जो साल भर में पाँच छः बार हवन करते हैं, और एक तरफ दूसरा वो शख्स है जो हर रोज अपना हवन करता है, तो कुछ तो अंतर होगा ना दोनों में। जो डेली हवन कर रहा है उसकी एनर्जी कहाँ होगी, और जो डेली जो साल भर में एक दो बार हवन कर रहा है उसकी एनर्जी कहाँ होगी। अब अगेन हवन की भी एक तरीका है कि मान लो या तो एक इंसान दिन में हवन कर रहा है या रात्रि में हवन कर रहा है। अगर मान लीजिए किसी ने अगर कोई रात्रि में हवन कर रहा है, उसने भी एक साल भर रात में हवन किए हैं और एक इंसान ने दिन में हवन किए हैं, तो जिसने रात में हवन किए हैं उसकी एनर्जी फिर अगेन बहुत ज़्यादा होगी।
ऐसा क्यों?
ऐसा क्यों?
तांत्रिक हो गया ये कुछ।
बेसिकली ऐसा कहा जाता है कि जो वैदिक क्रियाओं को ही अगर आप रात्रि में करते हैं तो वो तांत्रिक क्रिया बन जाती है और उसकी जो एनर्जी है वो कई गुना बढ़ जाती है। और
और उसका कोई नेगेटिव इफेक्ट नहीं होता है, जैसे कहते हैं तांत्रिक इज नेगेटिव,
नहीं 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 नहीं, there is nothing called, what is tantra? Tantra is a system. तंत्र को अगर आप इंग्लिश में करते हो it is a system, it is a technique. तो आप टेक्निक को गलत कैसे कह सकते हो?
ठीक है। और हवन की डेफिनेशन क्या है? क्योंकि मैंने तो हवन वही सुना है कि पंडित जी आते हैं, सामग्री लेके आते हैं, फिर उसके बाद ये नवग्रह का कर रहे हैं, ये इसका कर रहे हैं, अपने गोत्र बोलो, ये करो।
आप जिसकी भी पूजा करते हैं आप उसका हवन कर सकते हैं।
और करना कैसे, प्रोसेस क्या है हवन का?
प्रोसेस, नॉर्मल प्रोसेस।
क्योंकि मैंने तो हवन मतलब मैं वैसा वाला हूँ जो हवन ओकेजनल कर
आप देखिए, हमारे सनातन धर्म में इतनी ज़्यादा आपको मतलब सारे क्या बोलते हैं हम उन्हें छूट दे रखी है कि आप कुछ कुछ करो तो सही, कैसे भी करो, करो तो सही, ठीक है।
छूट दे रखी,
जैसे नॉर्मल आपने एक गोला ले लिया, समिता ले लिया आपने, गोले में आपने सामग्री भर ली, कपूर से प्रज्वलित किया, अब बैठ करके मान लीजिए आपने हनुमान जी का हवन करना है, हनुमान चालीसा ही करनी है, ग्यारह हनुमान चालीसा पढ़ते जाओ और आहुति देते जाओ, हो गया जी हवन आपका।
बस हवन सामग्री डालनी है और कुछ नहीं करना।
अरे आप Hawan Samagri भी मत डालो, आप घी तो मतलब बेसिकली देखिए हवन का एक कहने का मतलब, हवन प्रतीक किस चीज़ का है? अग्नि का है। हवन जो है अग्नि का प्रतीक है। अग्नि क्या करती है? अग्नि आपको स्ट्रांग बनाती है। वास्तु में भी अगर किसी का फायर एलिमेंट वीक हो जाता है ना जी, तो वो सबसे पहले वो गरीब हो जाता है। हवन क्या है? हवन अग्नि है। अग्नि क्या है? ऊर्जा है। हवन का कार्य है आपको ऊर्जा देना। अगर आपके अंदर सही ऊर्जा आएगी तो आपके चारों तरफ चीजें अपने आप एक पॉजिटिव एनर्जी से इंड्यूस होती जाएंगी। बात यह है, जिसको आप थोड़ी देर पहले कह रहे थे ऑरा, आपका ऑरा स्ट्रांग हो जाएगा। जब ऑरा स्ट्रांग हो जाएगा तो अपने आप चीज़ें बेटर होने लगेंगी आपके साथ।
अगर आप अपने घर का वास्तु करना चाहते हैं या न्यूमरोलॉजी से जानना चाहते हैं अपने बारे में, कैसा रहेगा आपका आने वाला साल, कैसा रहेगा आपका करंट ईयर, तो आप हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन. ठीक है, तो किसी को एक, एक टेम्पलेट दो कि इतने दिन तक किस चीज़ का हवन करने से उनको क्या मिल सकता है, क्योंकि लोगों को ऐसा ही चाहिए। लोगों को आप बता दोगे ऐसे करने से ऐसा होता है, उनको एग्जैक्ट बता दो कि स्टेप्स क्या है।
अगर कोई एक इंसान तैतालीस दिन तक रात्रि में साढ़े दस बजे के बाद बैठ करके जिस भी इष्ट देव की पूजा करता है, वो हनुमान जी, महादेव, देवी माँ, किसी की भी अगर वो तैतालीस दिन तक हवन कर लेता है रात्रि में, मेक श्योर साढ़े दस बजे के बाद में, तो आप ये समझ लो इन आफ्टर फोर्टी थ्री डेज कुछ ना कुछ उसके संग अपनी जिंदगी में ऐसा जरूर होगा जो ना उसके पास एक्सप्लेनेशंस नहीं होंगे कि यार ये आखिर काम हो कैसे गया। और अगर यही काम अगर आप किसी एक चीज़ को धारणा लेकर के करते हो कि लेट सपोज कि मेरे को एक करोड़ रुपए चाहिए, करके देख लो आ जाएंगे जी, अपने आप रास्ते बन जाएंगे, एक करोड़ रुपए आ जाएंगे।
मैं एक करोड़ रुपये बहुत छोटा अमाउंट बता रहा हूँ, लेकिन इसके साथ में कर्म भी जरूरी है कि कल को बहुत सारे लोग उठ करके खड़े हो जाएं कि भैया हमने तो खूब किया, कुछ आया ही नहीं। कर्म भी तो करने हैं ना जी। ये
तो सेल्फ हीलिंग के लिए भी यही चीज़ यूज़ होती है या और कुछ भी कर सकते
सेल्फ हीलिंग के लिए बिल्कुल यूज होती है, ये बिल्कुल होती है जी।
हैं? और कुछ भी कर सकते हैं सेल्फ हीलिंग?
बहुत सारी चीज़ें हैं। सुबह सुबह आप सन से एनर्जी ले सकते हैं, ठीक है। आप सुबह उठे, आप मेडिटेशन कर रहे हो, सूर्य उग रहा है, आप उसकी रेज को अपने ऊपर आप फील करो, उसकी गर्माहट को, अपने बॉडी को एक खाली बर्तन बना लो, लेट द एनर्जी फिल, आने दो। एक टेक्निक और बता देता हूँ, एक डीप ब्रेथ लो, चलो आप होल्ड करो और ब्रेथ लो, रिलीज नहीं करनी है, और ले सकते हो नहीं। अब ये जो अंदर ब्रेथ है वो किस किसी एक पर्टिकुलर एनर्जी को, उस ब्रेथ को ये ब्लू कलर या रेड कलर की एनर्जी में इमेजिन करो। बहुत धीरे धीरे रिलीज करते जाओ, इसको हेड में लेके जाओ, अपनी बॉडी में लेके जाओ धीरे धीरे। वो ब्रेथ आपको फील होने लगी होगी अब धीरे धीरे। वो कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा है।
ये बहुत छोटी सी टेक्निक है, करने को बहुत और भी बहुत सारी चीज़ें की जा सकती।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को करें सब्सक्राइब, और अगर आप चाहें तो हमारे नए चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां पर हम इन वीडियोस के क्लिप वर्जन डालते हैं, जहां पर आप पाँच छः मिनट के अंदर ही बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं। चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप वास्तु वाले हो तो थोड़ा सा कुछ वास्तु के लिए भी बता दो हमारी ऑडियंस के लिए कि वो कोई कैसे कर सकता है अपने आप को। सेल्फ हील की बात करके चले, मैं तीन कैटेगरीज प्रॉब्लम की बात करता हूँ जो मैंने देखा है, हेल्थ, वेल्थ एंड रिलेशनशिप। लोग इन तीनों चीज़ों से परेशान।
बिल्कुल है जी, इन्हीं से इन्हीं से ही परेशान होते हैं जी, और कुछ बचता ही नहीं है।
हाँ, तो इन तीनों के सॉल्यूशन बताओ। अगर कोई हेल्थ से परेशान है तो क्या कर सकता है?
हेल्थ में आप चलो बीमारी बताओ, मैं प्रॉब्लम बता देता हूँ, मैं बता देता हूँ कहाँ पे क्या प्रॉब्लम होगी, आप बीमारी बताओ।
आजकल तो वायरल चल रहा है, इन्फेक्शन चल रहा है, सबको बुखार, खांसी, जुकाम सबसे कॉमन हो रखा है।
अब ये चीज़ ये डिनोट करती है कि जिन लोगों के घर में एलर्जी है, वायरल बहुत जल्दी होता है, यानी कि उनकी इम्यूनिटी डाउन है। इम्यूनिटी की दिशा होती है जी नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट, वहाँ पे कुछ ना कुछ एंटी एलिमेंट्स है, उल्टी सीधी कलर की चीज़ें या टॉयलेट या किचन, खैर ये तो बहुत बड़े ट्रबल दे सकते हैं। नॉर्मल अगर इम्यूनिटी डाउन है, टॉयलेट होगी या वहाँ पे आपकी कुछ लाल रंग की चीज़ें होंगी या पीले रंग की चीज़ें होंगी, ठीक है, या ब्राउन कलर की चीज़ें होंगी, इन्हें हटा दो, चीज़ें ठीक होने लगेंगी। और बताओ।
आ, किसी के बॉडी में दर्द रहती है, कभी कमर में दर्द रहती है, मतलब तीस साल के बाद में बॉडी के अलग अलग पार्ट में दर्द होती है <laughs> वो वाली प्रॉब्लम है।
South-West में प्रॉब्लम है जी, ठीक है, वेस्ट की साइड में, South-West से लेके वेस्ट में प्रॉब्लम्स है, इसलिए दर्द हो रहे हैं।
सिर में दर्द रहता है,
सर में दर्द, नॉर्थ ईस्ट में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, हो सकता है ओवर हेड वाटर टैंक हो, पीला रंग हो सकता है, स्टोर रूम हो सकता है। आगे बताओ।
गैस,
गैस, साउथ ईस्ट में प्रॉब्लम है,
कॉन्स्टिपेशन। मैं एकदम जेनरिक जेनरिक उठा रहा हूँ जो ज़्यादा लोग।
ये South-South-West में प्रॉब्लम है, कैंसर नॉर्थ ईस्ट में टॉयलेट है या साउथ South-West में सो रहा है, South-South-West की किचन भी कैंसर देती है।
कैंसर। तो अब अभी इसी की बात कर रहे हैं, तो क्या नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट का कोई सॉल्यूशन ही नहीं है? जैसे मैंने बहुत नॉर्थ ईस्ट का
नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट का या नॉर्थ ईस्ट का है जी, सोल्यूशन है, हर चीज़ का सोल्यूशन होता है। सबसे सीधा रास्ता तो ये है कि भैया उसको तोड़ दो। अगर सीधा रास्ता नहीं चल सकते तो फिर उसके सोल्यूशन दूसरे किए जाएंगे।
मतलब ऐसा है ना, ठीक है,
एनर्जी ट्रांसफर्स की जा सकती हैं, ये किया जा सकता है, एनर्जी ट्रांसफर की जा सकती है।
करोड़पति बनने के लिए क्या करें पैसे के लिए? मतलब
<laughs> मतलब पैसे के लिए, देखिए पैसे के लिए तीन चार चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब अगेन डिपेंड ये भी करता है कि सामने वाला इंसान क्या कर रहा है, ठीक है। वो जॉब में, अब जॉब वाले को तो करोड़ रुपए नहीं आते ना सीधे सीधे, ठीक है। या ये मान लो आप लेट्स सपोज बिजनेसमैन है, सबसे पहले उसे एक अपॉर्चुनिटी चाहिए। अपॉर्चुनिटी कहाँ से आएगी? नॉर्थ से आएगी। अब किसी भी एक अपॉर्चुनिटी को आपको कन्वर्ट भी तो होगी ना, एग्जीक्यूट होगी पहले वो, तो एग्जीक्यूशन डिसाइड करेगा साउथ ईस्ट कि भाई वो कन्वर्ट होती है कि नहीं होती है, ठीक है। उस अपॉर्चुनिटी को कन्वर्ट करके पैसे आएंगे। अब पैसे तो आ गए जी, लेकिन बिना प्रॉफिट के कुछ होता है क्या? तो प्रॉफिट की दिशा होती है आपकी वेस्ट। वेस्ट अगर ठीक है तो आपको प्रॉफिट देके जाएगी, अगर वेस्ट खराब है तो काम तो होगा लेकिन प्रॉफिट कुछ नहीं होगा। जो अब जो समझदार लोग हैं वो समझ गए अपने आप में ही कि उन्हें क्या क्या करना है, कैसे पैसे बनाए जा सकते हैं।
रिलेशनशिप का इशू है तो
रिलेशनशिप अब डिपेंड करता है कि रिलेशनशिप किस किस का खराब है। हस्बैंड वाइफ का खराब है, बाप बेटे का खराब है, सास बहू का खराब है, सभी चीज़ों में South-West में गड़बड़ है। हरा रंग, भूरा रंग, टॉयलेट, किचन, लाल रंग, ये सभी प्रॉब्लम्स देते हैं।
और ऑफिस और घर का वास्तु साथ साथ में मैटर करता है या फिर दोनों के अलग अलग रोल्स है?
दोनों के अलग अलग रोल्स हैं।
मतलब ऑफिस में को बीमार नहीं कर सकता, मेरे घर वालों को बीमार नहीं कर सकता,
ऑफिस आपके काम को बीमार कर सकता है, आपका बिजनेस अच्छा नहीं चलेगा।
ठीक है, पर्सनल फ्रंट पे नहीं।
पर्सनल फ्रंट पे आपका घर काम करेगा, क्योंकि ऑफिस में आपके अलावा और भी तो लोग हैं ना।
और पैसा चाहिए तो ऑफिस का वास्तु पहले करेंगे या फिर घर का वास्तु पहले करेंगे?
अगेन डिपेंड करता है बहुत सारी चीज़ों पे। अब इंसान क्या करता है, he is just a normal guy, या वो पूरी कंपनी रन कर रहा है, या अगेन लेट सपोज वो नॉर्मल एक फ्रीलांसर है, या वो छोटा मोटा उसका एक ऑफिस है, मतलब एक दो लोग काम करते हैं। बहुत सारी चीज़ें घर पे करना पड़ेगा उसके लिए।
अच्छा, घर पे ही करना।
हाँ, अगर बड़ी कंपनी रन कर रहा है, आपके जैसा बंदा बैठा है तो ऑफिस क्या करना पड़ेगा।
हम्म, ठीक है। एक ऐसी वेग क्वेश्चन आया मेरे दिमाग में और मुझे नहीं पता उसका आंसर भी होगा या नहीं होगा।
पूछो पूछो।
बहुत सारे लोग नौकरी कर रहे हैं, सबको क्यूबिकल मिले हुए हैं, क्या उस क्यूबिकल का भी वास्तु हो सकता है ताकि ऑफिस के अंदर बैठे बैठे बंदे अपने,
हाँ जी, बात क्यूबिकल की नहीं है, बात यह है कि उस ऑफिस को अगर जब हम ग्रेड करेंगे,
मैं मान के चल रहा हूँ मैं अपने कैबिन में बैठा हूँ, अब मेरा ऑफिस का मालिक कुछ भी सोचे, मुझे प्रमोशन चाहिए,
आप अपने केबिन में कुछ भी सोच, आप अपने केबिन में वास्तु कर सकते हो, कर सकते हो, हाँ बिल्कुल कर सकते
अच्छा कर सकते, ठीक है, उसको उसको ग्रिड करके उसको सॉल्व, ठीक है, तो उसका कुछ बताओ कि किस डायरेक्शन में क्या करे को प्रमोशन मिल रहा है बंदे को।
हो, उसको उसको किया जा सकता है। प्रमोशन डिसाइड करता है जी वेस्ट, तो अब ये मेक श्योर करो कि जिस क्यूबिकल में आप बैठ रहे हो, क्यूबिकल सॉरी क्यूबिकल का नहीं होगा, ये होगा आपका केबिन का, तो जिस केबिन में आप बैठ रहे हो उसको आप ग्रिड करके फटाफट उसमें वेस्ट में देखो क्या चीज़ें रखी हैं, ठीक है।
हम्म, क्यूबिकल का नहीं कर सकते अगर वो क्लोज, आजकल जो बॉक्सेस वाले आ गए,
वो एक अपना स्पेस नहीं क्रिएट कर रहा है ना, हमेशा याद रखो वास्तु वहां पे काम करेगा जो एक अपना पर्सनल स्पेस क्रिएट कर रहा है, जो जगह उसका एक अपना पर्सनल स्पेस है, क्लोज्ड इस स्पेस को आप चैनलाइज कर सकते हो एक पॉजिटिविटी इंड्यूस करने के लिए, ताकि आपके काम बने।
अच्छा ठीक है, क्लोज हो रहा हो।
ठीक है, क्यूबिकल में एक आपकी एनर्जी डेवलप नहीं हो रही है वहां पे, ठीक है,
हम्म, तो वास्तु नेगेटिव एनर्जी को भी खत्म कर सकता है,
हेल्प कर सकता है नेगेटिव एनर्जी को खत्म करने के लिए। जैसे कि अब मैं आपको बताऊं, अभी रिसेंटली मेरे पास एक केस आया है, यही जी के थ्री का ही है। अच्छा, जब मैं जी के थ्री कहता हूँ तो हर कोई ये सोचता है कि यार वहाँ पे भी ऐसी कोई समस्या हो सकती है क्या, वहाँ पे तो सब अच्छा पैसा है सबके पास। तो एक शख्स है, लगभग चार सौ गज का उनका घर है, उनकी वाइफ बुरी तरीके से पीड़ित है, सात आठ एंटिटीज उनके ऊपर आती हैं। और जब मैं गया था उनसे मिलने तो मेरे सामने भी सब चार एंटिटीज से तो मैंने बात की थी, मैंने खुद ने बात की है। अब सोल्यूशन कैसे होता है कि वास्तु में अगर South-West में अगर प्रॉब्लम होगी तो वो पैरानॉर्मल इश्यूज को क्रिएट करेगा, सबसे पहली चीज़ तो ये। तो सबसे पहले तो वास्तु ठीक किया जाएगा ताकि एटलीस्ट डैमेज होना बंद हो जाए। उसके बाद में कुछ सर्टेन पूजा की जाती है जिसके थ्रू उन पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ को ख़त्म किया जा सकता है या ट्रीट किया जा सकता है।
तो खत्म भी हो जाती है, मतलब बिल्कुल क्लीन हो जाता है।
ठीक हो जाता है, बिल्कुल ठीक होता है, बिल्कुल होता है।
ठीक है, तो मतलब अगर कोई प्रॉपर्टी ले रहा है उससे पहले चेक कर सकता है क्या?
लैंड एनर्जी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होती है। मैं हमेशा अपनी सभी वीडियोस में अगर मैं कहीं पे अगर कुछ बात कर रहा हूँ तो मैं लैंड एनर्जी को हमेशा बोलता हूँ, अगर आप एक नई प्रॉपर्टी को परचेज कर रहे हो, first of all make sure कि वो सही है या नहीं है।
कैसे चेक करा जाए लैंड एनर्जी में?
अब ये थोड़ा सा एक ऐसा क्वेश्चन है कि कैसे चेक किया जाए, एक आम इंसान तो नहीं कर सकता, बुलाना पड़ेगा जी आपको।
कोई इक्विपमेंट भी नहीं आते, कोई ऐसा नहीं है कि पानी के पानी का गिलास ले लो, पत्ती डाल दो, ऐसे घुमा के देख लो।
सब देखो, मैं ये सब ना इक्विपमेंट हो गया, ये पानी के गिलास लेकर ये कर लो, ये सब बेवकूफ़ बनाने के सौदे हैं, सिंपल।
सारा बंदे की खुद की एनर्जी चेक कर सकते हैं कि वहाँ की एनर्जी कैसी है।
चलो छोटी सी एक चीज़ बता देता हूँ, आप किसी घर में घुसे, एक वाइब्स होती हैं आज के टर्म में, आज के टाइम में बड़ा चल रहा है, वाइब्स अच्छी नहीं है, वाइब्स अच्छी हैं यहाँ की, तो वही आपको बता देगी सही है खराब है। डिटेल्ड में तो बाद में किसी और को बुलाना, खुद से पहले ये चेक कर सकता है इंसान, इतना मैंने बता दिया जी।
ठीक है, तो अगर कोई घर का वास्तु देखना चाहता है कि खराब है या सही है, क्या ऐसे चेक कर सकता है बिना ग्रिड करे? कुछ ऐसे सिम्टम्स दिख रहे हो कि भाई घर में बेसिक बैलेंसिंग जो
नॉर्मल सी एक चीज़ बताता हूँ, आपके पास पैसा नहीं है तो वास्तु खराब है, आपके घर में हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज हैं, आपका वास्तु खराब है, आपके घर में लोग आपस में लड़ते रहते हैं, वास्तु खराब है। अगर ये सिम्टम, ये सब चीज़ें हो रही है ना घर में, तो वास्तु की प्रॉब्लम है,
पैरानॉर्मल है और या Pitra Dosh है वो भी है।
है बिल्कुल वास्तु की प्रॉब्लम है। Pitra Dosh भी, हाँ जी, Pitra Dosh का क्या मतलब है?
ओके,
अब एक्चुअली क्या है ना, ये एक टर्म ऐसी लोगों ने बना दी है Pitra Dosh, मुझे ऐसा लगता है कि ना जाने कितने ही लोगों ने लोगों को लूट लिया इस टर्म के पीछे, Pitra Dosh के। देखिए Pitra Dosh का मतलब सीधे सीधे ये है कि South-West में प्रॉब्लम है। South-West में एक देवता होते हैं पितृ, ठीक है, वहां पे प्रॉब्लम है सिंपल, क्योंकि कुंडली और वास्तु आपस में लिंक्ड होते हैं, ठीक है, कुंडली आपकी और आपका वास्तु लिंक्ड होते हैं। पितरों की दिशा मैंने क्या बताई अभी, South-West. कुंडली में राहु Pitra Dosh क्रिएट करते हैं और राहु की दिशा भी South-West होती है।
तो अगर किसी के घर में Pitra Dosh है या उसकी कुंडली में Pitra Dosh है, उसकी अगर वो डायरेक्शन सॉल्व कर दी जाए तो Pitra Dosh चला जाएगा।
देखो South-West बेसिकली, देखो Pitra Dosh किसको कहते हो आप? कि घर में लड़ाई हो जाती है जी, पैसे नहीं टिकते हमारे पास, स्टेबिलिटी नहीं है, यही चीज़ है। अगर South-West में गड़बड़ है तो यही सारी चीज़ें क्रिएट होती हैं।
गड़बड़ की डेफिनेशन तो बताओ थोड़ा सा।
टॉयलेट है, किचन है, हरा रंग है, भूरा रंग है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं।
हम्म, अब आपने बताया Astrology भी काम करती है, तो Astro Vastu एक चीज़ है, एक Vastu एक चीज़ है।
बिल्कुल।
तो जितना मैं साइंस को जान रहा हूँ मेरे को समझ में आ रहा है सो स्टैंड अलोन Vastu उतनी ज़्यादा काम नहीं करती है, Astro Vastu ही काम करती है।
देखिए आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी, डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स हैं। जैसे आप पहले क्लास फर्स्ट में पढ़े थे, डायरेक्ट क्लास टेंथ में तो नहीं पहुंचे ना। टेंथ तक पढ़ने के लिए आपको फर्स्ट तक पढ़नी पड़ेगी ना, और टेंथ के बाद में भी आपने ट्वेल्थ करी, फिर आपने ग्रेजुएशन करी, ठीक है।
हम्म,
तो डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स हैं। आप ये नहीं है अगर आप किसी का कोई प्रॉब्लम है आप डायरेक्ट जाकर के Astro Vastu कर दोगे, नहीं भाई ऐसा नहीं होगा। लिटरली पहले चीज़ों के जो उसके दोष है ना, जो प्रॉब्लम्स है, प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाएगा। पहले प्रॉब्लम्स को सॉल्व करो। कोई अगर बोल रहा है कि मेरे पैर में दर्द है जी, अगर मैं कहूँ नहीं, नहीं पैर, पैर में दर्द की बात नहीं बात कर, अभी हम बात करेंगे कि ना तेरे पेट में एक गांठ हो रही है, तो आदमी क्या बोलेगा, भाई उसको तो बाद में बात करना, पहले पैर में जो दर्द है उसको सही कर लो। कोई भी यही कहेगा ना। तो आजकल बहुत सारे कंसल्टेंट्स क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ पैसे बनाने के लिए, उसकी तो बाद में बात कर ही लेंगे, ठीक है, पहले इसकी बात करते हैं। जो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो लोग कह रहे हैं ना कि Astro Vastu कर देते हैं हम लोग, भैया Astro Vastu भी एक लेवल है। Astro Vastu करने के लिए भी पहले आपको Vastu करना पड़ेगा, फिर जन्म पत्री को देखते हुए उसके अनुसार कुछ चीजें की जाएंगी ताकि Astro Vastu हो।
ठीक है, तो मतलब Vastu स्टैंड अलोन भी काम करता है।
बिल्कुल करता है। आप ऐसे समझो, चलो Vastu, Vastu के बाद में आता है आपका न्यूमरोलॉजी Vastu, न्यूमरोलॉजी Vastu के बाद में आता है आपका Astro Vastu, Astro Vastu के बाद में आता है आपका देवता Vastu, देवता Vastu के ऊपर आता है आपकी लैंड एनर्जी। बात समझ गए आप?
थोड़ा देवता Vastu एक्सप्लेन करो।
देवता Vastu बेसिकली वही इंसान कर सकता है पहली चीज़ तो, जिसको एनर्जीज की समझ होगी। अब अगेन फिर से आ जाते हैं उसी पे, soul healing वाले पे। Soul healing करेगा तो इंसान उसको एनर्जीज की समझ में आनी चाहिए ना। जैसे मैंने जब रुद्राष्टक बोला था तो आपको एक एनर्जी फील हुई ना, तो देवता Vastu क्या है, वहाँ पे एनर्जीज के संग खेलना है आपको। देवता भी हैं, कुछ राक्षस भी हैं। देवता के संग कुछ अगर ऊपर नीचे हो जाएगा ना वो ओके है, राक्षस के संग ऊपर नीचे हो जाएगा वो ओके नहीं होता।
हम्म,
तो इसी हमारे देवता Vastu में 45 एनर्जी फील्ड्स होते हैं, जिसमें से 33 आपके पॉजिटिव एनर्जी फील्ड्स होते हैं और 12 आपके नेगेटिव एनर्जी फील्ड्स होते हैं।
हम्म।
ये
तो जो नेगेटिव एनर्जी फील्ड्स है वहाँ पे एंट्री नहीं बनानी है।
ऑब्वियस सी बात है, नेगेटिव एनर्जी फील्ड्स की वजह से ही घर में पैरानॉर्मल एक्टिविटीज भी होती हैं, या कुछ प्रॉपर्टीज हॉन्टेड हाउस बन जाते हैं।
ओके,
अब आप समझ गए, ये है पूरा सिनेरियो।
तो जो नेगेटिव है वहाँ पर कुछ भी नहीं करना चाहिए।
ऐसा नहीं है, डिपेंड करता है कि प्रॉब्लम क्या है। अब किसी घर में कोई पैरानॉर्मल इशू ही नहीं है तो आप जाकर के वहां पे करोगे नहीं ना।
ये वाली बात।
ठीक है। और जैसे आपने बताया इस डायरेक्शन में दिक्कत है, इस डायरेक्शन में दिक्कत है, अगर उसके घर की बेसिक बैलेंसिंग भी नहीं हो रखी और वो उस रेमेडी को कर देता है तो दिक्कत आएगी या नहीं आएगी?
बहुत बड़ी ट्रबल है। चलो मैं एक एग्जांपल देता हूँ। किसी एक इंसान का अभी एक्सीडेंट हो जाता है तो वो क्या सीधे हॉस्पिटल में जा करके ऑपरेशन कर दिया जाएगा? क्या किया जाएगा?
एग्जामिन किया जाएगा मैंने।
सबसे पहले तो ये फर्स्ट एड देंगे, उसके बाद में जो उसके चोट लगी है पहले टेस्ट किए जाएंगे आखिर क्या दिक्कत है, कितनी, ठीक है, डायरेक्ट ले जा करके ऑपरेशन टेबल पे किया नहीं जाएगा। तो सबसे पहले चीज़ों को चेक करना बहुत ज़रूरी है। कुछ भी रेमेडी करने से पहले एक बैलेंसिंग होनी बहुत ज़रूरी है, दोष खत्म होने बहुत ज़रूरी है।
ठीक है। अगर मैं Remedies की बात करके चलूँ तो बेसिक Remedies की बात करके चलते हैं, तो बाथरूम के लिए क्या क्या Remedies की जा सकती है अगर वो गलत जगह पे है तो?
बाथरूम के लिए Remedies अब डिपेंड करता है कि कहाँ पे।
सब बात करते हैं, सब पूरा पूरा बताओगे। अगर यहाँ होता है तो गलत है और ऐसा होना चाहिए, यहाँ होता है तो ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना।
नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट से लेकर के नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट तक अगर टॉयलेट है, ब्लू टेप लगा दो आप। नॉर्थ ईस्ट की हम बात नहीं करेंगे, ठीक है, वहाँ पे तो क्रॉस है पहले ही। अब आपका ईस्ट नॉर्थ ईस्ट से लेकर के ईस्ट ग्रीन टेप लगा दो आप। ईस्ट साउथ ईस्ट में आप टॉयलेट बना सकते हो। साउथ ईस्ट से लेकर के साउथ तक टॉयलेट है तो जी लाल टेप लगा दो। साउथ South-West में टॉयलेट बिल्कुल सही है। South-West में है तो पीली टेप। वेस्ट South-West से लेकर के नॉर्थ वेस्ट तक आपकी वाइट टेप, जिसमें वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में आप टॉयलेट बना सकते हो।
ठीक है। एंट्री की बात करके चले, मेन डोर, जैसे हमारा ऑफिस है South-West की एंट्री है।
नहीं, आपकी South-West की एंट्रेंस नहीं है, आपकी ग्रेडिंग गलत है।
हम्म, ठीक है, मैं बात के चलता हूँ हाइपोथेटिकली, जैसे हमारी South-West की है या किसी की South-West की एंट्री है तो उसको क्या करना चाहिए, क्या क्या सॉल्यूशन है?
Remedies होगी जी उसकी।
अगेन घुमाते हैं पूरा सर्कल, कहाँ कहाँ की एंट्रीज नुकसानदायक है
देखो जितने भी नेगेटिव जोन्स है ना वो सब नुकसानदायक है, ये मान के चलो आप, ठीक है। एंट्रेंस केवल आपकी दस अच्छी होती हैं, एग्जैक्ट नॉर्थ, ठीक है, उसमें दोनों पद, इधर आपका exact east, exact south, exact west, ठीक है, zero degree north, zero degree east, zero degree south and zero degree west. अगर कंपास के हिसाब से बात करूं, जीरो डिग्री वाला इधर आपका नाइन्टी डिग्री, इधर वन एट्टी डिग्री, इधर टू सेवेंटी डिग्री, डन है।
और बाकी सारी ख़राब है। और ख़राब का ट्रीटमेंट ये उसका भी डायरेक्शन पे की टेप, मतलब लॉजिकली जो डायरेक्शन है उसकी टेप लगा लो।
ट्रीटमेंट बिल्कुल बेसिक रेमेडी है, सब अवेलेबल है YouTube पे ये चीज़ें, तो बहुत नॉर्मल सी
हमने भी बहुत बार बात करी है पर फिर भी लोगों को कंफ्यूजन आती है, इसलिए मैं थोड़ा सिंप्लीफाइड वर्जन में पूछ रहा हूँ।
सिंप्लीफाई वर्जन आप चलो ऐसे कर देते हैं, आप अपने घर के सेंटर में खड़े हो गए, अपने मेन द्वार मेन गेट को देख लिया, ठीक है, नॉर्थ में कहीं भी है ब्लू टेप लगा दो, ईस्ट में कहीं भी है ग्रीन टेप लगा दो, साउथ में कहीं भी है लाल टेप लगा दो, south south west south west में पीली टेप लगा दो, वेस्ट में कहीं भी है वाइट टेप लगा दो।
और टेप कितनी चौड़ी होनी, ठीक है, मतलब वो वो वाली टेप नहीं चलेगी जो बिजली वाली टेप होती है, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में बिजली वाली टेप लगाई थी, फिर हमको किसी ने बताया कि भाई ये वाली टेप नहीं लगती, ये तो जुगाड़ कर रखा तुमने।
चार इंच। नहीं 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 जी,
माँ मेरे को तो ये समझ में आया टेप लगानी है, पीले लगानी है, कैसे भी लगा लो।
ओरिजिनल।
ठीक है, अगर किचन की बात करके चले तो किचन की बेसिक रेमेडीज क्या होती है?
देखिए किचन जो है एक ऐसी चीज़ है, अगर वो गड़बड़ होगी ना तो हेल्थ इश्यूज बहुत देती है। जैसे कि बहुत सारे आपने सुना होगा कि किडनी से बड़े परेशान होते हैं कि लोगों ने इतनी प्रॉब्लम हो जाती है कि उन लोगों को किडनी ट्रांसप्लांट करानी पड़ जाती है। जिसके घर में भी किचन नॉर्थ में होगी उस वहाँ पे किडनी के इश्यूज होंगे। नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में किचन किचन होगी, इम्यूनिटी की ऐसी हो जाएगी। नॉर्थ ईस्ट में पैरालिसिस दे देगी, कैंसर भी दे सकती है। ईस्ट में सोशली खत्म कर देगी, ईस्ट साउथ ईस्ट में डायबिटीज दे देगी। South east, south south east, south बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। South-South-West में कैंसर दे देगी, पूरे घर में हर किसी की ऐसी करके रखेगी। South-West में इतने ट्रबल दे देगी हस्बैंड वाइफ या बाप बेटे के रिलेशंस में अल्टीमेट लेवल के। वेस्ट की किचन ठीक है, बशर्ते ट्रीट करनी पड़ती है। वेस्ट नॉर्थ वेस्ट की किचन अच्छी है, किसी को भी डिप्रेशन नहीं होगा। नॉर्थ वेस्ट में आप पूरी जिंदगी सपोर्ट के लिए इधर से उधर दौड़ते रहोगे। नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में किचन आ गई तो हस्बैंड वाइफ के रिलेशन ही नहीं बनेंगे, ये आलम है।
ठीक है, तो यहाँ पे भी रेमेडीज वही है कि जोन का जो कलर है, ठीक है, पर कई कई जगहों पे मैंने सुना है कि जो जोन को बढ़ाता है, मतलब जो उसके पीछे वाला एलिमेंट होता है उसको यूज,
जो जोन है उससे बैलेंस कर दो। हाँ जी, बढ़ाना नहीं है, बैलेंस करना है, सेम जोन।
ठीक है, चेंज जोन ही करना हमेशा, ठीक है। और अगर किसी के लाइफ में प्रॉब्लम ही नहीं है तो उसको वास्तु करना ही नहीं चाहिए।
अगर कोई ये कहता है ना उसकी लाइफ में प्रॉब्लम नहीं है, तो ऑलरेडी वो एक वास्तु ऑस्पिशियस प्रॉपर्टी में रह रहा है। ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है ये, ठीक है।
हम्म
अगर कोई ये कह रहा है कि लाइफ में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है, लेकिन मोस्टली जो ऐसे जो ये कहते हैं ना कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो आप चेक कर लेना, उनकी डब्ल्यू थ्री डब्ल्यू फोर की एंट्रेंस मिलेगी आपको।
हम्म ऐसा क्यों?
है बस ऐसा कहता यही कहता है आदमी, कोई कोई समस्या ही नहीं है भाई। मेरा क्लाइंट है डब्ल्यू थ्री डब्ल्यू फोर की एंट्रेंस है, है जी कम से कम पाँच सौ करोड़ रुपए का आदमी, ठीक है, और मार्केट में कुछ नहीं तो दस बीस करोड़ रुपए एनी टाइम उसके ऊपर नीचे रहते हैं। तो कहता हूँ फंसे हुए हैं, कोई नहीं जी, प्रॉब्लम ही नहीं है वैसे कोई, ये तृप्त हो जाए।
तृप्त आदमी होते हैं। तो अभी एक सवाल यहीं से निकल के आता है, हमने ऑफिस के अंदर अभी रिसेंटली अपना यहाँ पर नाम लिखा, सिल्वर कलर का था, और ऐसे ही किया मतलब रैंडमली कि मेरा बनता है यार ये स्पेस खाली दिख रही है, चले लगा लेते, बाहर के लिए बनवाया था, अच्छा लगा बाहर, मैं यहाँ पे भी लगा दो यार, लगाया, लगाते ही मुझे इंस्टेंट रिजल्ट दिखे।
हाँ, तो ये बेसिकली जोन का कलर है ना ये, इसलिए
हम्म ठीक है, तो मतलब इससे पॉजिटिव इफेक्ट देने शुरू कर दिए।
बिल्कुल
ठीक है, ये जोन है कौन सा वैसे,
ये वेस्ट साउथ वेस्ट वेस्ट होगा क्या, इससे बहुत कुछ होगा, इससे आपके पास धन आएगा, बहुत आएगा।
और इससे होगा क्या? आ हम्म मतलब मेरे साथ एक प्रॉब्लम हो रखी थी पिछले कुछ टाइम से, जी मैंने ऑन कैमरा बोला, जो हमको पहले से फॉलो कर रहे हैं उनको पता होगा, मैं बहुत तृप्त हो गया था, कि अब क्या करना है यार, बहुत ज़्यादा।
बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हो गए थे। जब ये लगाया होगा तो वो सेटिस्फेक्शन थोड़ी कम हो गई होगी।
हाँ, अब अब वो अब फिर भूख आ गई वापसी कि अब ठीक है, अब कुछ करना है।
बस यही है, पैसे बनेंगे ना।
हम्म, मतलब मैं पहले वो हो गया था कि ठीक है अभी रिसेंटली मैंने कंपनी बेची तो मेरे को दिमाग में मैं कहा अब नहीं चाहिए।
चले होता क्या है ना, देखो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। अब आप ये कह रहे हो कि मैं बड़ा तृप्त हो गया था, लेकिन जैसे ऐड गया मेरे को वो भूख वापस आ गई। अब आप याद करो जब हम लोग मिले थे तो मैंने आपको एक स्टेटमेंट दी थी कि डेढ़ दो साल पहले कुछ हुआ था जो आपने मुझे बताया। कितनी पर्सनल चीज़ थी वो, बहुत पर्सनल थी।
हम्म।
होता क्या है कि ये चीज़ वो वही इंसान कर सकता है जिसकी अपनी खुद की सोल एनर्जी बहुत स्ट्रांग हो, क्योंकि उसे सामने वाले को पता चल जाता है। जैसे अगर मैं कहीं भी विजिट करता हूँ तो मुझे पता चल जाता है कि उसके घर में कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है। मतलब मैं उसके घर में बैठा हूँ ना, मैंने घर भी नहीं देखा उसका, मुझे पता है बस उसके घर में क्या प्रॉब्लम है। बेसिकली वहाँ की जो एनर्जी फील्ड है ना, वो आपको ही बता देती है कि यहाँ पे यहाँ पे ये एनर्जीज हैं तो ये गड़बड़ चल रही है इसके यहाँ पे। सिंपल।
अब एक क्वेश्चन पूछता हूँ जो मेरे कई स्टूडेंट्स ने पूछा है उससे कि सर पार्टनर नहीं मिल रहा है लाइफ के अंदर, सही पार्टनर नहीं मिल रहा है, right partner.
सही partner, right partner, South west में ट्रबल है जी। अगर किसी का भी South-West गड़बड़ होगा तो आपको सही पार्टनर मिलेगा ही नहीं, ये फैक्ट है। या जिन लोगों के बहुत जल्दी जल्दी ब्रेकअप्स हो जाते हैं वहाँ पे South-West में ट्रबल होती है। या जो चीट करते हैं, आजकल बड़ा चल गया है कि मॉडर्न या मेट्रो सिटीज़ में कि वाइफ का किसी और के संग अफेयर है, हस्बैंड का किसी और के संग अफेयर है, South-West में प्रॉब्लम है।
अब प्रॉब्लम की डेफिनेशन भी बता दो।
जैसे सेम मैंने जो बताया था, देखिए अगेन अब प्रॉब्लम्स की डेफिनेशन को अगर मैं लेके जाऊंगा ना तो लिटरली वो बहुत बड़ी है। जनरलाइज जो है वहाँ पे ग्रीन कलर है, ब्राउन कलर है, ठीक है, टॉयलेट है, किचन है, लाल रंग है, ये जनरल प्रॉब्लम्स हैं बेसिकली, ठीक है। अब इसके साथ मान लीजिए कोई देवता एनर्जी जो है वहाँ पे मिसबैलेंस हो रखी है तो आपको दिखेगी नहीं, लेकिन हो रखी है।
अभी देवता एनर्जी बैलेंस कैसे खराब होता है? कुछ सामान रखने की वजह से,
सामान की वजह से भी हो सकता है, कुछ पर्टिकुलर आप आर्टिफैक्ट्स लेके आए हो आप, उसकी वजह से हो सकता है,
ठीक है, और वो किसी और जोन में भी पड़े तो भी वहां की,
तो भी हो सकता है। यस, अभी मैं आपको एक रिसेंट केस बताता हूँ।
ठीक है,
मेरा रजौरी गार्डन में बेसिकली एक हज़ार गज की पूरी की पूरी उनकी कोठी है, ठीक है। मैं उनके घर में गया, बेसिकली चार फ्लोर बना रखे हैं उन्होंने। फर्स्ट एंड सेकंड पे वो खुद रहते हैं, थर्ड एंड फोर्थ पे उनके बड़े भाई रहते हैं। मैं जैसे ही उनके घर में गया, ठीक है, तो एक आवाज़ आती है, मतलब आपको ऐसा लगेगा कि कोई कुछ बोलना चाह रहा है लेकिन बोल पूरा क्लियरली नहीं बोल रहा है। मैंने बोला ये आवाज़ कैसी थी, क्योंकि मुझे समझ में आ गया था कुछ ना कुछ गड़बड़ है वहाँ पे। तो ये चीज़ मुझे उस घर के लोग बोलते हैं कि सर पिछले डेढ़ साल से हम बहुत परेशान हैं कि ये आवाज़ जो है, और उनके घर में उनकी मदर की तबीयत कतई ख़राब, उनके फादर की सर्जरी हो ली, बिजनेस में लॉसेस हो लिए डेढ़ साल के अंदर अंदर, और कम से कम पार्टी के पास ढाई सौ तीन सौ करोड़ रुपए की आसामी है कम से कम, कम से कम मिनिमम बता रहा हूँ मैं। उनके यहाँ पे कॉलेजेस हैं, कॉलेजेस हैं, स्कूल्स हैं बहुत बड़े बड़े दिल्ली में। हम लोग फोर्थ फ्लोर पे जाते हैं। मैंने ऐसे पूछा डर लग रहा है, और लिटरली ऐसे ही आवाज़ आ रही थी।
ऐसी आवाज आ रही है।
ठीक है,
वो किस चीज़ से आ रही थी ये?
एंटिटी है एक नेगेटिव एंटिटी। अब ये नेगेटिव एंटिटी क्यों आई? मैंने उनको बोला, अब जैसे आपको मैंने बताया ऐसे ही मेरे को एक गाइडेंस आई कि लगभग ये लोग डेढ़ दो साल पहले घूमने गए थे चाइना। चाइना से इन्होंने एक आर्टिफैक्ट खरीदा और वो लेकर के आकर के इन्होंने अपनी बेसमेंट में रख रखा है। मैंने उनको ये स्टेटमेंट बोल दिया, अरे उनको पसीने आ गए उन लोगों को, यार ये शख्स को ये चीज़ कैसे पता है? मैंने कहा लेके आओ। मंगाया, वो कुछ एक लकड़ी का सा था, बोल दिया था मैंने कहा लकड़ी का है वो, ऐसा कुछ वो बना हुआ था वो कुछ, मैंने फेंक दो इसे। बोला जी एक लाख रुपए की है। मैंने कहा फेंक दो, एक लाख रुपए से मतलब क्या है उसका? मैं कह रहा हूँ फेंको तो फेंको, फेंक दिया। चीज़ें थोड़ी सी स्टिल अभी ख़त्म नहीं है, स्टेगनेंट है। अब वहाँ पे अब एडवांस लेवल की चीज़ें करनी पड़ेंगी, तब जाकर के वो चीज़ें ठीक होंगी। अगेन जो पूछा था ना कि एनर्जी फील्ड मिसबैलेंस कैसे होता है, ऐसे भी होता है।
तो कुछ ऐसा है कि कोई चेक कर सकता है कि उसके घर में एनर्जी फील्ड में कुछ इशू है? क्योंकि अभी देखो मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ,
मैंने ना एक रिसेंटली एक रेमेडी दी है, वो काफ़ी ज़्यादा लोग जो है उसको फॉलो भी कर रहे हैं, जिसमें मैंने कहा है ग्यारह लौंग, ग्यारह काली मिर्च, सात इलायची, इस सब के साथ में थोड़ी सी पीली सरसों, थोड़ी सी काले तिल, दालचीनी एक स्टिक को सात भागों में तोड़ लिया गया, इस सबको एक जगह इकट्ठा करो और देसी कपूर जो जनरली भीम सैनी के नाम से मशहूर है उसको जला दो, उसको पूरे घर में घुमाओ। जब आप इसको घुमाओगे ना तो बहुत थोड़ी थोड़ी ना कुछ पर्टिकुलर जगह पे ही आवाज आएगी, जहां जहां पे आवाज आएगी वहां वहां थोड़ा बहुत इशू है, वहां वहां बेसिकली ये जो रेमेडी है ये नेगेटिविटी को फ्लश आउट करने के लिए रेमेडी है। ये
अब आज की डेफिनेशन क्या है, पटाखे फटेंगे,
पटाखे फटेंगे छोटे छोटे। अब बहुत से लोग ये भी ये आप भी कह सकते हो कि भैया उसमें सरसों है तो बोलेगी, लेकिन अगर फटने तो हर जगह फटने चाहिए ना, केवल वहीं वहीं क्यों फट रहे हैं? ठीक है, बस ये है।
ठीक है, और इससे वास्तु भी पता लग जाएगा कि वास्तु दोष है।
तो वो तो है, देखो अगर ऐसा कुछ हो रहा है ना घर में तो वास्तु दोष तो है ही, पता लगने की जरूरत नहीं है, वो तो मान लो कि हाँ भैया दोष है,
नहीं, हमने जला के घुमाया, जहाँ पे पटाखे फट रहे हैं हाई चांसेस है कि वहाँ पे वास्तु दोष होगा। एक बार तो कि कुछ प्रॉब्लम
बिल्कुल हो गया जी। आप एक चीज बताऊं, आप सौ घर अगर लेट सपोज देखते हो, सौ में से आपको दो या तीन ही वास्तु परफेक्ट मिलेंगे, वास्तु ऑस्पिशियस मिलेंगे, पचानवे सत्तानवे में दोष निकलेंगे आपको वास्तु के, पक्की बात है ये। अगर सब के सब अपनी चीजों को वास्तु के हिसाब से इंक्लाइंड कर लेंगे ना, और भी बहुत सारी चीजें की जा सकती है उनको कर लेंगे, तो सब पैसे वाले नहीं हो जाएंगे।
नहीं बात है।
ये वाली बात।
तो वास्तु से थोड़ा सा उठ के बोलता हूँ, राहु और शनि सबसे खतरनाक प्लेनेट है, इसका कोई
लोग बहुत डरते हैं राहु और शनि से।
तो इसका कोई सॉल्यूशन?
एक रेमेडी दे दूं तो वो रेमेडी एक ऐसी है, लेकिन अब मुझे नहीं पता कि कितने लोग उसे कर पाएंगे।
हम्म
वेडनेसडे और सैटरडे को जी घर की टॉयलेट क्लीन करनी है। जिसको भी राहु या शनि परेशान कर रहे हैं, या वैसे ही अगर किसी को बुरा वक्त चल रहा है ना, तो अपने घर की टॉयलेट क्लीन करने लग जाओ सैटरडे को और वेडनेसडे को। एक महीना भी कर लिया ना, यानी कि चार बार ही हो गया ना, तो रिजल्ट अपने आप दिख जाएगा। चार सैटरडे ही हुए ना, एक महीने भी रिजल्ट दिख जाएगा। इतनी तगड़ी रेमेडी है ये। बेसिकली शनि क्या करता है, शनि कहता है कि बिल्कुल छोटे बन जाओ, शूद्र हो जाओ, तो तुम शूद्र बन गए ना।
बस।
तो एक रेमेडी दे दो उन लोगों के लिए जो तैयारी कर रहे हैं या कॉलेज के अंदर है, कंसंट्रेशन बढ़ाना चाहते हैं, जल्दी सिलेक्शन चाहते हैं, क्या कर सकते
देखिए सिलेक्शन की जब मैं बात आप जो कर रहे हो, बेसिकली उसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। लेट सपोज अगर कोई नॉर्मल कॉलेज में अच्छे मार्क्स लेके आने हैं या कोई नॉर्मल कैट वगैरह पे या आई I T Y I T में अच्छे मार्क्स लेके आने हैं, वेस्ट South-West में बैठ के पढ़ने लग जाओ पहले, लेकिन उसे ठीक कर लेना, ठीक है। वेस्ट South-West में बैठ के पढ़ने लग जाओ, अपने बढ़िया नंबर आ जाएंगे। अब लेकिन ऑन द सेम हैंड जो लोग कोशिश कर रहे हैं आई ए एस I P S बनने की, वहाँ वेस्ट South-West काम नहीं करेगा, वहाँ पे उसको साउथ ईस्ट या साउथ साउथ ईस्ट में बैठ करके पढ़ना पड़ेगा। आई ए एस I P S वगैरह ये जो सारे वर्क हैं, ये सब लोग फायर एलिमेंट में आ जाते हैं, ये सारी चीज़ें। तो फायर जोन यानी साउथ ईस्ट या साउथ साउथ ईस्ट में बैठ के पढ़ो, पक्का निकल जाएगा। अब इस सब के साथ में और भी वर्किंग करनी पड़ती है, जो कि मैं ओवर द कैमरा बोल नहीं सकता हूँ।
तो हमने हेल्थ के बारे में बात करी, थोड़ा हेल्थ को और एक्सपेंड करता हूँ, मेरे को एक दो और बीमारी समझ में आ रही है। अगर किसी की लिवर में दिक्कत है तो क्या कर सकता है?
ईस्ट साउथ ईस्ट में किचन है जी उसके यहाँ पे, जिसको भी लिवर की समस्या है ना, ईस्ट साउथ ईस्ट में किचन है उसके यहाँ, या, या लाल रंग है। अब इसके संग एक और ऐड कर देता हूँ। मोस्टली जनरली लोग क्या करते हैं, अच्छा आपने ये भी देखा होगा जिनके यहाँ पे डायबिटिक लोग जो होते हैं वो उनके यहाँ पे सबके यहाँ पे ईस्ट साउथ ईस्ट में किचन भी मिलेगी, और मोस्टली उसी घर में अगर आप देखोगे किसी ना किसी को स्टोन भी हो जाता है। बड़ा कॉमन है ये। पता है ऐसा क्यों होता है? क्योंकि किचन में ही आरओ भी लगाया होता है। अब आरओ में के जो पाइप्स होते हैं, जब उसमें ब्लॉकेजेस आती है तब बॉडी में पथरी हो जाती है। कम से कम कम से कम डेढ़ से दो हजार केसेज हैं कम से कम। मैंने तो जी आप, आप भरोसा नहीं करोगे, मैंने लोगों के घर के वास्तु कर करके ना ना जाने कितने बीपी, कितने शुगर, सात आठ कैंसर पेशेंट्स और हार्ट अटैक वाले तो मेरे पास गिनती नहीं है कितने, ये काफी हद तक सही करा दिए मैंने।
हम्म, किडनी का क्या कर सकते हैं?
किडनी देखो, किडनी क्या है ना, नॉर्थ में आपकी किचन होगी या लाल रंग होगा, प्रॉब्लम देगी देगी, किडनी फेल करा देगी। अब या तो जो आपका स्टोव है उसके नीचे आप हरे रंग का पत्थर रख लो, और पहले तो बेसिकली उसको थोड़ा इधर उधर शिफ्ट करो, एग्जैक्ट नॉर्थ में मत रखो कभी भी, क्योंकि किडनी के साथ में ना वो आपके पास कोई अपॉर्चुनिटी भी नहीं छोड़ेगी। मान लो कोई अपॉर्चुनिटी मिल जाए आपको, काम ही नहीं होगा, पैसा ही नहीं होगा आपके पास नॉर्थ में अगर ये हो जाएगा तो।
ठीक है। आ, अगर हार्ट की बात करके चले, जैसा आपने बोला हार्ट पेशेंट्स को सही किया आपने,
देखो हार्ट रिलेशंस, हार्ट अटैक जो है वो बे, बेसिकली क्या होता है कि दिल, दिल पे बहुत ज़्यादा प्रेशर ले गया आदमी, ठीक है, स्ट्रेस ले गया। क्यों होता है ये सारी चीज़ें? या तो जब इंसान का स्टेबिलिटी नहीं होगी या उसके जो रिलेशंस हैं वो गड़बड़ होंगे, कुछ यही वजह होती है ना कि आदमी को हार्ट अटैक क्यों आएगा। या बॉस से बहुत ज़्यादा प्रेशर है, बॉस से भी प्रेशर तब मिलेगा कि जब तुम खुद मजबूत नहीं होगे, ठीक है ना, क्योंकि कमज़ोर को तो दुनिया दबाती है ना, और परिवार में समस्याएं होंगी। तो सारी जोन South-West, फिर से South-West पे पहुंच गए हम लोग। बहुत इंपॉर्टेंट जोन है South-West, खासकर कलयुग में, क्योंकि कलयुग का राजा कौन है? राहु। तो राहु जिसको भी पीड़ा देनी होती है उसके घर में South-West में ट्रबल कर देता है, ठीक है। जैसे कि आपने देखा होगा, अगर या हो सकता है किसी को जानते भी हो, मैंने एक स्टेटमेंट दिया भी है अभी कि जिसके भी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स होंगे वो बर्बाद हो जाएगा। अभी भले ही उसके पास पाँच सौ करोड़ रुपए है, पांच साल बाद वो बर्बाद हो जाएगा। जब गोचर में राहु उसके ऊपर से गुजरेंगे उसको बर्बाद कर देंगे, फैक्ट है।
हम्म, और बताओ इसके आप क्या बात कर रहे हो, एंट्री होगी या फेसिंग होगी?
South-West की एंट्रेंस में भी आ जाएगा अपने आप, क्योंकि जो पैसा होता है वो किसी को सुनता नहीं है ना, ठीक है, तो अपने आप South-West फेसिंग में पहुंच जाएगा, एंट्रेंस भी उसकी कुछ ना कुछ गड़बड़ा जाएगी, ठीक है, और वो पैसे ऐसे उड़ जाएंगे जैसे थे ही नहीं कभी, ये हो जाएगा।
हम्म, ठीक है। अगर ब्रेन की बात करके चले, ओके, तो डिप्रेशन भी यहीं से आ रहा है।
ब्रेन यानी नॉर्थ ईस्ट, डिप्रेशन वेस्ट नॉर्थ वेस्ट से आता है। डिप्रेशन यानी कि अगर लेट सपोज कोई एक इंसान बहुत ज़्यादा वेस्ट नॉर्थ वेस्ट के रूम में या उस जोन में बैठता है तो उसे डिप्रेशन आने लग जाता है, अपने आप, अपने आप आ जाएगा।
तो आजकल जो मेंटल पीस सबका खराब हो रखा है।
वो नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट गड़बड़ है जी वहाँ पे।
अच्छा ठीक है।
आजकल दिक्कत भी तो ये है ना कि आजकल हर कोई अपने घर में चटक बटक करके, तो हर आज एक चार दीवारों में से एक होगी लाल, एक होगी नीली, एक होगी सफ़ेद, एक होगी पीली। आजकल कलर भी तो ऐसे चल गया ना, क्योंकि जितने भी आपके ये इंटीरियर डेकोरेट इंटीरियर वाले हैं वो तो उनको तो समझ में नहीं आते रंग, उनको तो ये कहते हैं कि बिल्कुल कंट्रास्ट होना चाहिए जी, ऐसे रंग होने चाहिए। जबकि हकीकत ये है सबसे अच्छा कलर ऑफ वाइट या वाइट है। आपको अगर कुछ चीज़ करनी है आप फर्नीचर में चेंज, फर्नीचर में करो, रंगों से ज़्यादा मत खेलो। बहुत बड़ी समस्या दे देते हैं ये रंग, बहुत बड़ी। नॉर्थ ईस्ट में एक इंसान के घर में लाल रंग की दीवार थी, डेढ़ साल में कैंसर हो गया जी अगले को। अब उसकी दशा भी कुछ ऐसी आई कि उसने वहां पे लाल रंग कराया, कैंसर दे गई।
तो यहाँ पे एक क्वेश्चन निकल गया है, क्या सब कुछ प्री डिस्टेंड है या फ्री विल है?
देखो एक्चुअली पता है क्या है, हम लोगों को ऐसी साइंसेस इसलिए दी गई थी मानव को ताकि जो उसकी डेस्टिनी है ना वो उसका बेस्ट निकाल सके। लेकिन हम लोग ज़्यादा समझदार लोग हैं, हमने बोला कुछ नहीं होता है सब कुछ, ठीक है, तो क्या किया हमने, जो हमने करना हम वो करेंगे। वो फ्री विल के चक्कर में इंसान की बैंड बज जाती है। अगर वो कुछ चीज़ों को अगर वो ठीक से देख करके चले, यार एक चीज़ बताओ ना आप मुझे कि आपको स्पिरिचुअली भी, स्पिरिचुअलिटी भी अगर प्रैक्टिस करनी है तो किसी ने कोई कह के थोड़ा ना गया कि भाई जंगल में बैठ के ही बढ़िया होगी, एक बढ़िया आलीशान महल में बैठ कर भी स्पिरिचुअलिटी प्रैक्टिस हो सकती है, कोई गलत नहीं है। फ्री विल आपकी समझदारी के साथ में होनी चाहिए। लक्ष्मी जी उल्लू के संग बैठ के आएंगी तो उल्लू वाले काम भी कराएंगी, और लक्ष्मी जी अगर विष्णु जी के साथ आएंगी तो लग्जरी देंगी, बुद्धि देंगी, रिद्धि बुद्धि गणेश जी के साथ आएंगी। समझ गए आप मेरी बात को, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? यही है।
तो जैसे हमने रेमेडीज की बात करके चली, अब किसी ने हमारी वीडियो देखी, उसने वो रेमेडी करी, उसको रिजल्ट आए, तो क्या ये डेस्टिन्ड था पहले से ही कि वो हमारी वीडियो देखेगा और ये ऐसा होगा?
हाँ, उसके कहीं ना कहीं उसके गोचर में, उसकी कुंडली में वो ग्रह अंतर्दशा में निकला होगा कि इसको ये गाइडेंस मिलनी है, इसलिए उसे मिल गई। बिल्कुल
और बहुत सारे लोगों को मिली होगी और उन्होंने एग्जीक्यूट नहीं किया, मतलब उनके डेस्टिन्ड नहीं था वो चीज़।
बिल्कुल सही बात है।
अच्छा,
हाँ, अब जैसे कि Pitra paksh आने वाले हैं अभी, ठीक है। मेरे कई क्लाइंट्स जो हैं मुझसे पूछते हैं क्या श्राद्ध करना इंपॉर्टेंट है? मैं कहता हूँ हाँ जी बहुत इंपॉर्टेंट है, करना चाहिए। अभी जैसे श्राद्ध पक्ष है, इस टाइम में अगर लोग अपने घर को डीक्लटर करें, गंदगी साफ करें, अब लोगों का, अब एक्चुअली लोग सोचते किस तरीके से हैं, अरे यार अभी रहने दो, अभी क्या कराएंगे, अभी डेढ़ एक दो महीने बाद दिवाली आ जाएगी। लेकिन हकीकत ये है कि आप श्राद्ध पक्ष से पहले अपने घर को अगर डीक्लटर करते हैं, आपने डीक्लटरिंग करी, तो डीक्लटरिंग करने में आपने क्या किया, कहीं ना कहीं आपने South-West को भी आपने साफ किया होगा, नॉर्थ ईस्ट को भी आपने साफ किया होगा, नॉर्थ भी आपने क्लीन किया होगा, ठीक है। जब डीक्लटरिंग हो रही है, फालतू का सामान फेंका जा रहा है घर से निकाल करके, तो जोन्स बैलेंस हो रहे हैं, वास्तु पॉजिटिव चेंजेस उसमें आ रहे हैं, पॉजिटिव एनर्जी आ रही है। जनरली आपने ये देखा होगा, बहुत से लोगों को, लोग ये कहते हैं कि भैया हमारी दिवाली बड़ी बढ़िया होती है, दिवाली बढ़िया होती है यानी घर की सफाई हो जाती है, पॉजिटिविटी आती है, पैसा भी आ गया। लेकिन वही लोग आपसे ये भी कहेंगे कि भैया होली के बाद बड़ी बड़ी पता नहीं क्या हो जाता है, क्योंकि वो चार छः महीने में वो इतनी फिर से वही सब चीज़ें इकट्ठा करके घर पे फिर रख लेते हैं, फिर उसको गंदगी कर लेते हैं। वो अगर डेली अच्छे से साफ सफाई रहेगी, अच्छे से जोन्स बैलेंस रहेंगे, वास्तु लिटरली किया होगा, कोई समस्या नहीं आएगी। वास्तु एक प्रोटेक्टिव शील्ड की तरह काम करेगा आपके लिए, ये समझ के चलो आप।
तो हमने रिलेशनशिप की बात करी थी, रिलेशनशिप की भी कोई रेमेडी दे दो जो बंदा एग्जीक्यूट कर सके आराम से।
तो रिलेशनशिप की तो रेमेडी ये है कि South-West को ठीक रखो, एक व्रत कर लो, एक पत्नी व्रत और एक पति व्रत। आप रेमेडी जो कह रहे हो उससे एक चीज सोच लो, कोई भी इंसान अगर एक वर्ष के लिए एक पति व्रत या एक पत्नी व्रत ले ले, अगर कोई दूसरी स्त्री या दूसरे पुरुष के लिए ऐसी भावना आ भी जाए तो क्षमा याचना कर ले कि नहीं, हमें सोचना ही नहीं है कि जो भी है पति है या पत्नी है, वो इंसान एक साल में मात्र तीन सौ पैंसठ दिनों में अगर आज वो कुछ भी नहीं है ना, तो एक वर्ष में बहुत कुछ हो जाएगा, बहुत कुछ हो जाएगा। यानी कि उसके पास अगर आज खाने के लिए कुछ भी नहीं है या वो अपने व्यापार में परेशान हो रखा है, तो एक साल में उसकी सारी समस्या सही हो जाएगी। बशर्ते यह काम जितना ईजी लग रहा है ना सुनने में, उतना ईजी है नहीं है।
पत्नी व्रत ये समझाओ थोड़ा सा, मतलब
यानी कि अपनी पत्नी के अलावा किसी दूसरी नारी के बारे में कैसी भी गलत सोच नहीं लेके आनी है, सिंपल।
बहुत सारे ऐसे होते होंगे सोच नहीं लेके आनी है या फिर करना नहीं है,
जो होते कुछ गलत, मतलब आप समझो मेरी बात को कि बहुत से लोग होते हैं ना कि मन ही मन कुछ चल रहा है, वो वाली बात है। सिंपल आपको व्रत लेना है कि भाई कोई भी दूसरी नारी के प्रति आप कोई भी गलत भावना नहीं रखेंगे या किसी दूसरे पुरुष के प्रति कोई गलत भावना नहीं रखेंगे। इतनी तगड़ी एक एनर्जी जनरेट होगी ना बॉडी में, इतनी मतलब एक शक्ति आएगी ना अपने आप, कोई उसका कोई दो वही मैच नहीं है, कोई भी मैच नहीं है उसका। पैसे के लिए मैं ये ज़रूर कह देता हूँ आपको, अगर लिटरली इंसान को पैसे कमाने हैं और उसको नहीं समझ में आ रहा है कि बड़े पैसे नहीं आ रहे हैं उसके पास, तो एक देवता रेमेडी मैं दे देता हूँ आज, स्टेबिलिटी के लिए दे देता हूँ। चलिए, Jaiphal होता है, Jaiphal, Jaiphal को South-West में रख दो, स्टेबिलिटी आने लगेगी।
बस
बस
सिंपल है तो। ठीक है,
देने के लिए तो मैं बहुत सारी दे सकता हूँ, लेकिन
थोड़ी और दे दो।
<laughs>
चलो जिन लोगों को सपोर्ट की प्रॉब्लम होती है ना, कि सपोर्ट नहीं मिलता, जो ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं कि यार हम तो सबकी मदद कर देते हैं, कोई हमारी मदद नहीं करता, सुनते होंगे आप। जब ग्रेडिंग होती है एन वन में चिरौंजी होती है जी, चिरौंजी एक मेवे में, एक हलवे वगैरह में डलती है चिरौंजी, वो चिरौंजी आप एन वन में रख दो कटोरी में, सपोर्ट मिलने लग जाएगा।
हाँ। हम्म। देखिए,
ठीक है, ये देवता रेमेडीज है।
तो सबसे पहले थैंक यू, बहुत बढ़िया, बहुत सारी नई चीज़ें सीखी है मैंने। ये soul healing नया कंसेप्ट था मेरे लिए, मेरे को पता नहीं था इसके बारे में। वास्तु हमने बहुत बार बात करी है, बहुत सारे गेस्ट आए, बट जो आपने soul healing वाली बात बताई ना, वो बिल्कुल ही अच्छी चीज़ थी मेरे लिए, एकदम नई चीज़ थी। तो इसी के साथ में आज की वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग, आफ्टरनून, जब भी वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम, दुआ में याद रखना।